नमस्कार दोस्तों, TradeClue की live market analysis video में सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं nifty banknifty में कहाँ ट्रेड्स प्लान कर सकते हैं। जैसे कि यह क्लियरली बताया था हमने कि यहाँ अगर ये एक बड़ी कैंडल होती है, यहाँ पर प्राइस को सस्टेन होने दीजिए, फिर अगर ये उड़ रहा है तो फिर ये लेवल यहाँ पर नहीं काम करेगा। इसके पहले ही यह रुकना चाहिए था, हॉल्ट होना चाहिए था। हॉल्ट होने के बाद इस लेवल के नीचे फिर ब्रेकआउट देना चाहिए था। हमेशा याद रखिए कि बेसिकली यहाँ हॉल्ट होना बहुत जरूरी है। हॉल्ट होने के बाद फिर निकलता है तो यस डेफिनेटली एक बड़ा हमें अपसाइड दिख सकता था। अब यहाँ पर हम देखते हैं तो डाउन साइड में तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, ये पूरा का पूरा ये आज जो देखोगे आप, क्योंकि यहाँ बहुत टाइम स्पेंड किया है निफ्टी में। यहाँ सेल करने के लिए मत देखिए, सेल करना कब है आपको, यहाँ प्राइस आके यहाँ सस्टेन होगी, आधे से एक घंटे के लिए सस्टेन होगी तो ही आपको डाउन साइड में डीएस ब्रेक होने के बाद आपको एक अच्छा खासा डाउनफॉल मिलेगा। लेकिन एक चीज याद रखिए, सत्रह हजार पाँच सौ और सत्रह हजार पाँच सौ पचास, सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके सेवनटीन थाउजेंड फाइव फिफ्टी, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। यहाँ पर बहुत सारी पुट राइटिंग होगी, तो ये एक चीज यहाँ पर भी याद रखनी है। तो यहाँ टाइम स्पेंड करने देना, टाइम स्पेंड करेगा तो ये डेफिनेटली हमें डाउन साइड का अच्छा खासा सत्रह हजार तीन सौ या चार सौ का टारगेट दिख सकता है। वैसे नहीं, अगर फिर यहाँ पर फिर कोई भी एक डबल बॉटम वगैरह पैटर्न बनाता है, क्योंकि यहाँ पर देखिए एक चीज समझिए, कभी भी चीजों को समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर एक सपोर्ट है, बहुत टाइम यहाँ स्पेंड हुआ है। कल लगभग एक बजे से प्राइस दूसरे रेंज में गई है, लगभग एंड ऑफ द डे तक उसी रेंज में रही है। तो इसी रेंज में होने के कारण क्या है, ये ये सपोर्ट है। अब जब प्राइस ब्रेकआउट हो गई है, ब्रेकआउट होने के बाद फिर से आएगी तो ये बेसिकली सपोर्ट का काम करेगा। तो हो सकता है यहाँ कोई पैटर्न मिले फिर, और फिर यहाँ से वापस एक अपसाइड रैली हमें डीआर के आसपास मिल सकती है। तो दोनों सिनारियो के लिए रेडी रही है। banknifty देखते हैं, banknifty बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पर क्लियरली बोला था यहाँ पर सस्टेन होना चाहिए था, लेकिन सस्टेन हुई नहीं, वहां से रिवर्सल आई है। एक अब अच्छी खासी रेंज बनी है। ये लास्ट एक्सपायरी का जो थर्टींथ की एक्सपायरी थी लास्ट थर्सडे, जब हमने फोर्टी टू थाउजेंड का ये वाला लेवल पकड़ा था ब्रेकआउट का, वैसे ही ये करने की कोशिश कर रहा है। अगर फिफ्टीन मिनट में या ऐसा एक रेंज बनाना स्टार्ट कर देता है, और रेंज ये जब अगर एक या डेढ़ बजे तक ब्रेक नहीं होता, डेढ़ बजे तक ब्रेक नहीं होता और फिर डेढ़ बजे के आसपास जाके अपसाइड या डाउन साइड ब्रेक डाउन या ब्रेकआउट होता है, तो एक अपसाइड या डाउन साइड का बहुत अच्छा टारगेट मिल सकता है। चलिए कंपोनेंट्स देखते हैं, कंपोनेंट्स कौन हमारी हेल्प कर रहा है। तो yes, H D F C bank fifteen minutes पे अगर आप देखो तो एक रेजिस्टेंस के पास है, तो ये लेवल निकालना जरूरी है। ये लेवल नहीं निकालेगा तब तक अपसाइड हमारे लिए banknifty में कैप्ट है। आईसीआईसीआई बैंक थोड़ा स्ट्रांग है, नौ सौ के लेवल के पास जाके आए, फिर से ये सपोर्ट टेस्ट आउट करने आ रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। हो सकता है यहाँ पर थोड़ा टाइम स्पेंड करके फिर अपसाइड में दे दे, या फिर यहाँ पर ही टाइम स्पेंड करके फिर से डाउन साइड यहाँ पर क्रैक हो जाए।
अब देखते हैं एक्सिस बैंक एक्सिस बैंक भी यस अच्छा खासा है। हायर हाइज हायर लोस का ही स्ट्रक्चर बना रहा है और प्रीवियस सपोर्ट के पास टेस्ट आउट हो रहा है। स्टेट बैंक यस थोड़ी सी बिकवाली ज़रूर आई है इसमें, थोड़ा सा फॉल आया लेकिन ये फिर से सपोर्ट पे आया। सो मोस्टली अगर आप देखो सारे कंपोनेंट सपोर्ट पे है सपोर्ट से या तो रिवर्सल देखना है या तो अपसाइड देखना है। अब आपको सेल करना है तो आप कैसे सेल करोगे? तो अगर आपको सेल भी करना है तो एक चीज याद रखिए, या एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए, यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए। ये लाइन यहाँ पर लगभग है बयालीस हजार दो सौ पचास, forty two thousand two fifty, forty two thousand two fifty is a strong support for bank Nifty for today, right. So यहाँ पर ये लेवल, ये, ये ब्रेकआउट लेवल था, यहाँ पर ये टेस्ट आउट हुआ एक बार, दो बार, मान के चलिए थर्ड टाइम टेस्ट होके फिर ये साइडवेज चला जाता है, फिर यहाँ से फॉल आएगा तो ये डेफिनेटली एक बड़ा फॉल यहाँ से आ सकता है जो हमें लेके जाएगा forty two thousand one fifty, second target forty two thousand thirty, forty two thousand thirty two से फोर्टी टू थाउजेंड फिफ्टी तक। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।